असलामलेकूम वीवर्स कैसे हैं आम सब्सक्राइब्स होंगे। नैस टेक्सी से दुबई टेक्सी से। कहने का मतलब दुबई में टेक्सी की बात का रहूरू है तो बहुत तारे기skrice अपनी पैकेज़े ब्ग तो करके यह hybrid गाड़ियां और फिर Tesla Model 3 और Tesla Model Y भी अब टैक्सी में आ गई है कहने को अगर आपने टैक्सी के बिजनस में आना है और टैक्सी चलानी है तो यह एक बहुत ही चीप सस्ती उन लोगों के लिए यह बहुत जादा अच्छी opportunity है जो लोग जादा पैसे मतलब के लेमुजीन लेने के पैसे नहीं रखते इसके बहुत जादा benefits है टैक्सी के अगर आपके पास 4000 दिरम्स हैं तो आप लोग यह काम असानी से आके यहां पर कर सकते हैं दुबई में नमबर एक अगर आपके पास यहां का license है तो बहुत ही अच्छी बात है वैसे बहुत सारे लोगों के पास नहीं होता तो अगर नहीं भी है तो कोई बात नहीं यहां पर आके भरती होंगे किसी भी टैक्सी के दफतर में जाके इंटर्व्यू देंगे आपको basic English आनी चाहिए सिर्फ इतनी के आप पढ़ लें जिससे आप टेस्ट पास कर लें और counting आनी चाहिए जो मतलब one plus one two इस तरह की कोई चोटे मोटे दो तीन टेस्ट है उसके बाद आप टेक्सी चला सकते हैं आर्टीय कार्ड लेने के बाद इसका पहला प्रोसेस यह होता है कि आप किसी भी टेक्सी के आफिस में जाके अपना इंटर्व्यू देते हैं जहां पर इंटर्व्यू चल रहे हूं टेक्सी का इंटरव्यू बहुत ही असान होता है टेक्सी का इंटरव्यू देने के लिए आपके पास बिल्कुल बेसिक सी नॉलिज होनी चाहिए दुबई के बारे में जैसे के दुबई मॉल है, एरपोर्ट है और ये वो बाकी सारी चीजें वो आपको खुझ सिखा देते हैं इसमें आप एडवांस पे कुछ पैसे देते हैं पनरह सो, दौ हजार, कभी एक हजार भी वो लोग ले देते हैं और कभी कभार कुछ भी नहीं लेतें और बहुत सारे लोगوں को वो लोग भ्रती कर लेते हैं और इसमें आपको वो अपनी accommodation देते हैं लाइसंस की फासल वो आपके open करते हैं लाइसंस की फासलों करने के बाद आपके सारे आपके वो देते हैं उसके बाद आपके कप्ड़े जो आपने मतलब uniform पहेंना हैं वो भी आपको वो देंगे लेकिन को डिूटी के बाद RTA Card का खर्चा तक्रीबन 3,000 दिरम है लाइसंस का खर्चा तक्रीबन 7,500 दिरम है वीजे का खर्चा भी 7,500 दिरम है तो ये सब इतना सारा खर्चा वो कंपनी आपका उठाती है उठाने के बाद आपको रोड़ पर छोड़ के आपकी जो गाड़ी आप चलाते हैं उसमें अगर आपने शुरू में जो पैसे नहीं दिये अगर वो 4,000 तो पहले वो काटेंगे कभी को बाद 5,000 होता है कभी ये package 6,000 होता है कभी 7,000 डिपेंड करता है ये time के उपर कम से कम 4,000 ये आप से लेते हैं इसके बाद 12 गंटे की गाड़ी वो नए बंदे को देते हैं 24 गंटे की गाड़ी वो उस बंदे को देते हैं जो बहुत अच्छे तरीके से काम करता है तो ये तो खैर end है आपको जब ये दुबई टेक्सी या नैशनल टेक्सी या कास टेक्सी में इंटरव्यू देना है उसके बाद आपको सबसे पहला process है कि वो आपकी अगर license है तो license के बाद आपकी RTA की file open करेंगे नहीं तो आपकी पहले license की file open होगी license के लिए आपको तुबई की तकरीबन 40 road की class लेनी है और फिर आपको तीन टेस्स देने है पार्किंग का टेस्ट होगा आपका एक knowledge टेस्ट होगा और एक final road टेस्ट होगा और इसके बाद आप अपना RTA card लेंगे RTA card के लिए आपकी 15 classes होगी पहले ये 25 होती थी थी फिर ये 20 होगी है अब ये 15 आज कल होती है 15 classes लेने के बाद आप इस किप पर आपके दो टेस्ट होगे एक psychometric टेस्ट होगा और एक फिर final टेस्ट होगा map टेस्ट होगा रोड टेस्ट वो करने के बाद आपके पास RTA card आजाएगा यही same process लेमोजीन का भी है मगर लेमोजीन में आने के लिए आपके पास 50-60,000 धिरम होने चाहिए और income बराबर है ये बात सुनके आप थोड़े चोंक जाएंगे income कैसे बराबर है दुबई टेक्सी रोड पर कहीं से भी customer उठा सकती है क्योंके वो सरकारी टेक्सी है किसी भी होटल के बाइट खड़ी हो जाए उसकी मरजी है किसी भी जगा जाए कोई उसको रोकता नहीं है और बहुत आपको सपोर्ट करती है दुबई गवर्मन्ट दुबई टेक्सी को टेक्सी वाले जितने भी हज़रात हैं वो फ्रीली काम कर सकते हैं उनका ओपन जोन है कहीं पर भी काम करें अधर साइट पे जो लेमजीन वाले हैं उनको जॉइन करने के लिए ही 60-70 अजार दिरम चाहिए वीजा, आर्टिय कार्ड और गाड़ी के पैसे उनके पास होने चाहिए कम से कम वो आके आपको महीने में 4,000 से 5,000 दिरम बचत करते हैं एवरिज ड्राइवर की बात हो रही है अधर साइट पे दुबई टैक्सी वाला ड्राइवर जिसने शुरू में कुछ भी नहीं लगाया था वो भी इतने ही पैसे कमाता है बस आप ये कहलें कि कान को गुमा के पकड़ते हैं तो ये शब शबा ये बहुत ज़ादा आपको हाइक क्रियेट कर दिया इस चीज़ की कि लेमोजीन बहुत सुपिरियर चीज़ है और टैक्सी बहुत कम ऐसी कोई बात नहीं है हलागे बहुत सारे टैक्सी वाले लोग लेमोजीन में आते हैं लेकिन वो लेमोजीन में आते हैं वहाँ पर 5-6 सार टैक्सी जलाके अपने पैसे जमा करके और फिर वो यहाँ पर आके लेमोजीन लेते हैं इदर वो freelancer है उदर वो नोकरी पेश है, freelancer का मतलब है कि वो company में अपनी गाड़ी इंवेस्ट का रहे हैं, चाहे पूरा साल वो पाकिस्तान रहे हैं, उनकी किस्त से ही company को घार्ज है, वो अगर वो किस्त दे सकता है, अपना driver यहाँ पर लगा के तो जाए पाकिस्तान, हमें क कोई फरक नी पड़ता, इंडिया चला जाए हमें कोई फरक नी पड़ता, अधर साइड पे दुबई टैक्सी में, आपको गाड़ी क्योंके नोकरी का रहे हैं, आपको वो चलानी है, तो वो मालिक वाली जो feeling है, वो आपकी नहीं होती, लेकिन आप कम से कम कमाते उतना ही है जितना के लैमोजीन का ड्राइवर, लैक्सिस वाला कमाता है, तो इस वीडियो को बनाने का यही मकसद था कि यह अपना concept क्लियर कर लें, कि अपनी गाड़ी लेना लैमोजीन में, और किसी की गाड़ी चलाना है, उसमें आपको अपनी गाड़ी की maintenance भी तो खुद देनी है, रिनीवल खुद देना है, हर चीज खुद देनी है, टैक्सी में साफ चीजों की जिमेधार टैक्सी कमपनी है, सुबह दुली भी गाड़ी मिलेगी, शाम को आपने गंदी गाड़ी जमा करवानी है, युनिफॉर्म आपको वो देंगे, वो उसके जिमेधारी आपकी, उध आपको यह सारे खुद करने लिमूजीनमें खरचा आपने खाने पीने आपने खुद करना करना है यूनी फूम का खरचा करना है आपको अपने वीजे ओर स्डियन आपको अपने गाढ़ी की स्थ देनी honestly वहाँ पर किस्त कोई नहीं, आपको RTA के 1200 देने वहाँ पर वह तो होया ही नहीं, क्योंकि तो उसकी मलकियत ही RTA की है, कंपनी अपना चार्ज लेती है, जो भी कंपनी होगी, लैमोजीन की, मैं अलरवाद लैमोजीन की बात करूँ, तो हम लोग 1500 फस्ट ड्राइवर से, में ड कर सकते हैं, मैं आपको उनका जवाब दूँगा, अल्हाफिस.